देखिए, Rajasthan ने इतना शानदार परफॉर्म किया है। हम चाहे हेल्थ केयर वर्कर हो, फ्रंटलाइन वर्कर हो, सिक्सटी इयर्स के अबव एज ग्रुप के लोग हों, चाहे कोमोर्बिड जो 45 से 59 के बीच के हों या अबव 45, हम लोगों ने एक करोड़ बाईस लाख लोगों को वैक्सीनेट किया है Rajasthan में। और इस कैटेगरी के अंदर दो करोड़ नौ लोग, नौ लाख लोग वो सेंसस के हिसाब से आते हैं। Rajasthan का शानदार तरीके से प्रबंधन है। हमने स्टोरेज की कैपेसिटी भी पर्याप्त डेवलप की है। तीन हमारे स्टोरेज सेंटर है कैपिटल जयपुर में, सात संभाग हैं हमारे, वहाँ पे हमने स्टोरेज कैपेसिटी डेवलप की है। थर्टी फोर मेडिकली डिस्ट्रिक्ट हमारे हैं, उन पे हमारी स्टोरेज कैपेसिटी है। और दो हज़ार चार सौ चौवालीस कोल्ड चेन पॉइंट हमने डेवलप किए हैं। और जहाँ वैक्सीनेट किया जाता है उन साइट्स को शानदार तरीके से डेवलप किया गया है। इसीलिए हम लोग पूरे कंट्री में वैक्सीनेशन में भी नंबर एक रहे हैं। उसके बाद अवेलेबिलिटी ऑफ वैक्सीन की वो प्रॉब्लम आ गई। हमारे पास एक दिन में हमने पाँच लाख इक्यासी हज़ार लोगों को वैक्सीनेट किया। एक लाख वैक्सीन जब बच गई तो हमको स्टॉप करना पड़ा कि फर्दर वैक्सीनेशन कैसे करेंगे। फिर भारत सरकार से रिक्वेस्ट की, दस लाख उन्होंने भेजे, चार लाख और भेजे, ऐसे टुकड़ों में वैक्सीन मिल रही है। लेकिन हमारे स्टेट की कैपेसिटी सात लाख लोगों को हम पर डे वैक्सीनेट करने की स्थिति में हैं और इस गति से वैक्सीनेट करेंगे तभी एक डेढ़ महीने के अंदर जो पॉपुलेशन आज पैंतालीस साल तक के लोगों को, अठारह साल से पैंतालीस साल के लोगों को वैक्सीनेट करने का जो टास्क भारत सरकार ने दिया है, अब उस कैटेगरी में सवा तीन करोड़ लोग हैं, उनकी दो डोज मान लेते हैं तो ये साढ़े छः करोड़ हो गया डोजेस, और साढ़े छः में दस परसेंट अगर वेस्टेज भी मान लेते हैं, सात करोड़ डोजेज की ज़रूरत पड़ेगी स्टेट को। तो हमारे अधिकारियों ने, क्योंकि एक तारीख से अठारह साल से पैंतालीस साल के एज ग्रुप के बीच के लोगों को वैक्सीनेट करने का ड्राइव प्रधानमंत्री जी ने शुरू करने की बात कही है, तो सीरम इंस्टीट्यूट से हमारे अधिकारियों ने बात की तो उन लोगों ने कहा कि साहब हमने तीन करोड़ पिचहत्तर लाख डोज बुक की है। तो जवाब ये मिला था कि भाई पंद्रह मई तक तो हम जो हमारे पास भारत सरकार से पहले से ऑर्डर मिले हुए हैं उनकी आपूर्ति नहीं कर पाएंगे, तो आपको कहाँ से देंगे। तो परिस्थिति इस तरह की है, दो ही कंपनियां वैक्सीन बना रही है, एक सीरम इंस्टीट्यूट है जो कोविशील्ड बना रही है और भारत बायोटेक है जो कोवैक्सीन बना रही है। एक इशू कीमतों का भी आ रहा है, भारत सरकार को ये कंपनियाँ डेढ़ सौ रुपये में दे रही है सीरम, चार सौ में स्टेट गवर्नमेंट को और छः सौ में प्राइवेट। और कोवैक्सीन वाले जो भारत बायोटेक वाले हैं वो डेढ़ सौ में भारत सरकार को, छः सौ में राज्य सरकार को और बारह सौ में प्राइवेट। तो अभी कोर्ट ने भी संज्ञान लिया है, तो ये रेट्स का भी कन्फ्यूज़न है कि भाई एक कंट्री में एक ही प्रकार की रेट होनी चाहिए, तो वो इशू अलग है, चलो उसकी बात नहीं कर रहे हम। लेकिन हमने तीन करोड़ पिचहत्तर लाख डोज वैक्सीन की बुक की और हमें जवाब ये मिला।
सरकार की तरफ से आपका कुछ डिमांड, कल आपकी बैठक भी रही, तो क्या वैक्सीनेशन पे चर्चा हुई? कितने
कल वैक्सीनेशन पे चर्चा नहीं हुई। कल हम पर्पजली तीन चीज़ों के बारे में यहाँ आए थे, क्योंकि जिस ढंग से एक्टिव केसेस बढ़ रहे हैं, एक लाख पचपन हज़ार पचपन हज़ार केसेस Rajasthan में एक्टिव केसेस हो गए। हर रोज़ अप्रैल में ए, कभी नौ हज़ार, कभी दस हज़ार, बारह हज़ार, सोलह हज़ार आठ सौ, सोलह हज़ार, इस तरह केसेस रोज़ आ रहे हैं। और मृत्यु भी हमारी अकेले सत्ताईस अप्रैल तक नौ सौ से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई, जबकि मार्च में पूरे महीने में इकतीस लोगों की मृत्यु हुई थी। तो स्थितियां गंभीर थी। तो हम एक तो टैंकर ऑक्सीजन के एलोकेशन बढ़ाने के लिए, उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए पर्याप्त मात्रा में टैंकर की अवेलेबिलिटी के लिए, और जो रेमडेसिविर इंजेक्शन है जिसकी शॉर्टेज है उसकी आपूर्ति जो कोटा हमको अलॉट किया भारत सरकार ने वो टाइमली हमको मिल जाए, इन तीन चीज़ों के लिए हम लोग बात करने आए थे। वैक्सीनेशन के बारे में कल कोई बात नहीं हुई।
सर, वहीं पे अगर हाल में चार लोगों की, परिजनों का कहना है कि चार लोगों की मौत ऑक्सीजन की कमी से हुआ, वहीं पे स्टाफ मेंबर जो थे हॉस्पिटल के वो पूरे भाग गए, कैसे स्थिति को कैसे देखते हैं?
गंभीर बात है, क्योंकि इस कंडीशन में जिस अस्पताल ने कोई गलती की उसकी जिम्मेदारी तय करेंगे। मैं भी जयपुर जाऊंगा, अभी दिल्ली हूँ मैं, घटना का पता करेंगे और जो जिम्मेदार लोग होंगे उनके खिलाफ एक्शन लेंगे, क्योंकि इस महामारी में किसी को इजाज़त नहीं है। आपने अस्पताल अगर खोल रखा है तो आप इलाज के लिए मैदान में रहोगे तो सही, आप भाग कैसे सकते हैं?